अब जैसे फ्रेंड्स instagram आप लॉगिन करने जा रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र में आपने instagram डॉट कॉम डाल दिया, वहाँ पे फ्रेंड्स अपना फ़ोन नंबर पासवर्ड या फ्रेंड्स यूज़र नेम पासवर्ड आपने डाला एंड उसके बाद आपने लॉगिन के ऊपर क्लिक किया। तो लॉगिन के ऊपर क्लिक करने के बाद ही आईडी यहाँ पे लॉगिन नहीं हो रही है, मतलब फ्रेंड्स वहाँ पे एक एरर आ रहा है, there was a problem login into your Instagram, please try again soon. मतलब फ्रेंड्स सिंपल सी बात है, instagram की तरफ से बताया जा रहा है लॉगिन करने में एक समस्या आ रही है, आप यहाँ पे कुछ समय बाद यहाँ पे ट्राई करिए। अब फ्रेंड्स इसका सोल्यूशन क्या है, मतलब फ्रेंड्स अपना instagram आईडी हम यहाँ पे लॉगिन करना चाहते हैं तो लॉगिन कैसे करें वही आगे देखेंगे। अब फ्रेंड्स ध्यान से वीडियो को देखना है। पहली बात, मुझे ऑलरेडी काफ़ी स्क्रीनशॉट अभी रिसेंटली यहाँ पे सेंड हुए जहाँ पे फ्रेंड्स यही सेम प्रॉब्लम मुझे यहाँ पे बताया जा रहा है। आप देख सकते हैं ये दूसरा स्क्रीनशॉट है एंड और भी यहाँ पे स्क्रीनशॉट मुझे यहाँ पे अभी अभी रिसेंटली यहाँ पे सेंड हुए। तो फ्रेंड्स ये भी स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, सेम प्रॉब्लम है। अब ये प्रॉब्लम क्या है, इसको कैसे सॉल्व करें वही आगे आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले फ्रेंड्स स्वागत है MH Creator account recovery YouTube channel पे। वीडियो हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को कर सकते हैं लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए बस। तो सबसे पहली बात, ये सभी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो पहले तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं, कुछ सिंपल से स्टेप यहाँ पे आपको फॉलो करने हैं। अब सबसे पहले सॉल्यूशन, अब ये प्रॉब्लम अगर आपको आ रही है तो सबसे पहले यहाँ पे आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको इंस्टा को ओपन करना है। अब instagram को ओपन करने से पहले प्ले स्टोर में जाइए एंड फ्रेंड्स सर्च बार पे क्लिक करके यहाँ पे आपको instagram को सर्च करना है। इंस्टा सर्च करने के बाद instagram का कोई अपडेट आया है तो चेक करिए फ्रेंड्स, अपडेट में काफ़ी सारे प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व होते हैं। तो पहले तो यहाँ पे अपडेट आता है तो अपडेट करिए, ये बाकी की बात बाद में फ्रेंड्स की क्रोम में ओपन नहीं हो रहा है तो पहले तो यहाँ पे आपको अपडेट करना है इंस्टा को। अब अपडेट करने के बाद यहाँ पे सिंपली इंस्टा को यहाँ पे ओपन करना है। जैसे कि लॉगिन पेज पे आप यहाँ पे मैं आ गया हूँ तो यहाँ पे मेरे सामने दो आईडी सेव है। अगर फ्रेंड्स वो आईडी आपने सेव किए तो सेव करने के बाद फ्रेंड्स उस आईडी को यहाँ पे सेव आईडी को यहाँ पे लॉगिन करके चेक करिए। जैसे कि फ्रेंड्स आईडी यहाँ पे मैंने साइन इन किया, आपके सामने मैं आईडी लॉगिन करके भी दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आईडी ओपन हो चुके हैं। तो यहाँ पे पहले तो आपको चेक करना है एप्लीकेशन से, यहाँ पे आपको कोई एरर आता है, अलग सा कोई एरर आता है वो फ्रेंड्स यहाँ पे मुझे कमेंट बॉक्स में बताए। अब फ्रेंड्स जो भी आईडी, अगर वो आईडी अगर आपने पहले किसी डिवाइस में सेव करके रखी थी तो वहाँ से लॉगिन करेंगे तो वो लॉगिन हो जाएगी। फिर भी यहाँ पे दिक्कत आ रही है या अलग सा कोई एरर आपको आ रहा है तो ऐसे में फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे सिंपल है। यहाँ पे सिंपली आपको फेसबुक को ओपन करना है। ओपन करने के बाद उस आईडी को लॉगिन करिए फ्रेंड्स, जिससे फ्रेंड्स आपका एफबी से instagram कनेक्ट हो। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद see more in account center इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे बस आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी इस वाले ऑप्शन पे आ जाना है। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे चेंज पासवर्ड इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे instagram इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फॉरगेट योर पासवर्ड इसके ऊपर क्लिक करिए। एंड फ्रेंड्स यहाँ से आपको क्या करना है, इंस्टा का पासवर्ड यहाँ पे चेंज करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वाले ईमेल पे एक कंफर्मेशन रीसेट करने के लिए फ्रेंड्स एक लिंक है ये। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ उस वाले जीमेल के ऊपर। जैसे कि यहाँ पे रिफ्रेश करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे एक जीमेल रिसीव हुआ। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे सिंपली रीसेट पासवर्ड इसके ऊपर यहाँ से क्लिक करना है एंड यहाँ से बस नया पासवर्ड सेट करना है। जैसे कि यहाँ पे नया पासवर्ड यहाँ पे मैं सेट करता हूँ। जैसे कि नया पासवर्ड यहाँ पे मैंने डाल दिया, मैं रीसेट पासवर्ड के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो क्लिक करते ही फ्रेंड्स यहाँ पे डायरेक्टली आईडी आपकी ओपन हो जाएगी बिना किसी प्रॉब्लम के। फिर भी यहाँ पे भी दिक्कत आ रही है तो और भी कई सारे तरीके उनको आप यूज़ कर सकते हो। डायरेक्ट तरीका जानते हैं। यहाँ पे आपको क्या करना है, सेकंड तरीका ये कि क्रोम ब्राउज़र यहाँ पे आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे सिंपली आपको सर्च करना है I can't log in instagram. जैसे सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद ये फर्स्ट वाली साइड आपके सामने आ जाएगी। आपको क्या करना है, इस वाले साइड के ऊपर क्लिक करना है। सिंपल है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने फ्रेंड्स इस तरह का एक पेज आ जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन है रिकवर your Instagram account, और भी कई सारे ऑप्शन है यहाँ पे। तो यहाँ पे ही थोड़ा नीचे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखा देगा, if you think that your account has been hack, उसमें विजिट दिस पेज का ऑप्शन है। तो आपको क्या करना है, इस वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स एक ऑप्शन आ जाएगा ओपन ऐप का, तो आपको क्या करना है, ओपन ऐप इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे आ जाएंगे, तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है, माय अकाउंट वॉज हैक, इस वाला ऑप्शन पे टिक करना है। टिक करने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे ये वाला पेज आपके सामने आ जाएगा। तो फ्रेंड्स उस आईडी का यूज़र नेम यहाँ पे आपको डाल देना है। जो लॉगिन करने में आपको दिक्कत आ रही थी ना जिस आईडी पे, तो उसका यूज़र नेम यहाँ पे आपको डाल देना है। जैसे कि आईडी का यूज़र नेम यहाँ पे एग्जांपल आपको दिखाने के लिए मैंने यहाँ पे डाल दिया। आगे क्या करना है, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। तो क्लिक करते आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा, जहाँ पे friends mobile number, email address, जो भी एक्सेस आपसे मतलब आपके आईडी से कनेक्ट है वो यहाँ पे शो होंगे। जैसे कि ईमेल आईडी अगर शो हो रहा है तो सिंपली यहाँ पे ईमेल आईडी के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं, टिक करके रख सकते हैं एंड आगे की स्टेप फॉलो कर सकते हैं। या फ्रेंड्स फ़ोन नंबर अगर शो हो रहा है आपका है यहाँ पे फ़ोन नंबर, तो उसके ऊपर टिक करके नेक्स्ट के ऊपर बस आपको क्लिक करना है। अगर कोई भी ऑप्शन नहीं, ट्राई अनदर वे, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से भी फ्रेंड्स आगे की स्टेप फॉलो करके मतलब माय अकाउंट वॉज हैक पे क्लिक करके वेरिफिकेशन कंप्लीट कर सकते हो। बट एक्सेस है तो यहाँ से ही आप आगे जा सकते हो। जैसे कि ईमेल एड्रेस मेरे पास ये है तो मैं इसके ऊपर टिक करता हूँ। टिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सिंपली मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करते फ्रेंड्स उस वाले ईमेल आईडी पे फ्रेंड्स मुझे कंफर्मेशन कोड आ जाएगा। जैसे कि फ्रेंड्स मैं यहाँ पे जीमेल ओपन करता हूँ, चेक करता हूँ, कंफर्मेशन कोड आ गया मुझे, आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे इस कोड को यहाँ से करता हूँ कॉपी, एंड कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे जाके यहाँ पे करता हूँ पेस्ट। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे मैं कंफर्म पे ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद नया पासवर्ड डालने का ऑप्शन मेरे सामने आ गया, मैं यहाँ पे नया पासवर्ड डाल देता हूँ।
पासवर्ड डालने के बाद सिंपली यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ी देर वेट करना है फ्रेंड्स। वेट करते फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा। सब परमिशन यहाँ पे अलो करना है। ये सेटअप कंप्लीट कर सकते हो या फ्रेंड्स इसे क्लोज भी कर सकते हो। मैं फिनिश लेटर पे क्लिक करता हूँ। तो क्लिक करते फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आईडी मेरा ओपन हो चुका है। तो ये एक और एक तरीका आप यूज़ करके चेक कर सकते हो। फिर भी फ्रेंड्स यहाँ पे ये वाली आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आगे आपको क्या करना है। अब आगे यहाँ पे आपको फ्रेंड्स ये प्रॉब्लम आपको आ रही है तो फ्रेंड्स अभी आपको 24 या 48 घंटे के लिए यहाँ पे वेट करना है। अगर आपने काफ़ी बार यहाँ पे पासवर्ड चेंज करने का ट्राई किया तो यहाँ पे अभी तो आपको कुछ नहीं करना है। 24 मतलब वीडियो को सेव करके रख सकते हैं तब तक, एंड 24 48 घंटे तक यहाँ पे आप वेट करके रख सकते हैं। अब वेट करने के बाद फ्रेंड्स आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे बड़ी आसानी से फिक्स हो जाएगी। फिर भी यहाँ पे आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आगे आपको क्या करना है, सिंपली क्रोम ब्राउज़र में जाना है एंड यहाँ पे फ्रेंड्स सर्च करना है डाउन डिटेक्टर। जैसे सर्च करेंगे डाउन डिटेक्टर ये साइड आ जाएगी, इसके ऊपर क्लिक करिए। अब जैसे क्लिक करेंगे इंस्टा को फाइंड करिए, instagram नाम यहाँ पे आप देख सकते हैं टॉप में ही मुझे यहाँ पे शो हो रहा है, इसके ऊपर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ग्राफ आपको चेक करना है, ये अगर ऊपर की तरफ जा रहा है करंटली, जैसे कि यहाँ पे मैं आता हूँ यहाँ पे ऊपर थोड़ा, तो आप देख सकते हैं ट्वेंटी फोर घंटे का यहाँ पे अभी ग्राफ ऊपर जा रहा है। तो ऐसी स्थिति में फ्रेंड्स आपका जो प्रॉब्लम है यहाँ पे सॉल्व नहीं होगा क्योंकि काफ़ी सारे पड़ रहे हैं। मतलब इसका अर्थ ये कि इससे आप समझ सकते हो कि सर्वर इशू है या नहीं। ओके, सर्वर इशू है तो अभी आप कोई भी तरीके यूज़ करेंगे तो वो यहाँ पे फेल हो सकते हैं। तो अभी यहाँ पे सर्वर ठीक होने का भी आप वेट कर सकते हो। मतलब आपने चेक किया है सर्वर प्रॉब्लम है तो ऐसी स्थिति में आप वेट कर सकते हो। फिर भी यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके रख सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना कमेंट करने के बाद। अब साथ में वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। अकाउंट रिकवरी के कोई वीडियो देखने स्क्रीन के ऊपर प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। यूट्यूब में जाके अकाउंट रिकवरी जो भी टॉपिक डालना है टॉपिक नेम डाल के आगे MH Creator लिख सकते हैं, मेरा वीडियो आ जाएगा। धन्यवाद।